हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का कक्षा दस का चित्रकला का पेपर जो वायरल हो चुका है, इसका यहाँ पे आप सभी को हल बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जो चित्रकला का मॉडल पेपर वायरल किया गया है, इस पेपर का यहाँ पे हम संपूर्ण हल आप सभी को बताने वाले हैं। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और देखिए फ्रेंड्स, आप वीडियो के एक सेकंड तक स्किप मत कीजिएगा। इसमें जितने भी क्वेश्चन आप सभी को बताएंगे 6 मार्च को, ठीक है, 6 मार्च को आप सभी के आने वाले सभी प्रश्न हैं। इन सभी प्रश्नों को आप ध्यान से देखिए और इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको जब प्रश्न पत्र मिलेगा तो यहाँ पे लिखा रहता है समय, जिसमें आपको समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का, और जो पूर्णांक आपका रहने वाला है टोटल सत्तर नंबर का रहने वाला है। यहाँ पे नोट दिया जाता है, आपको पंद्रह मिनट जो रहेगा प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, इसके निर्देश को आप जरूर ध्यान से पढ़िएगा। यहाँ पे निर्देश में वही सब होता है जो आपको बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम निर्देश देखने के लिए मिलता है। और आप सभी को बता दें कि जो चित्रकला के पेपर जब देने जा रहे हैं, इसके निर्देश के बारे में आप पहले से जरूर जानते रहें। यहाँ पे देखिए आपका निर्देश क्या है। फर्स्ट निर्देश है कि अपना अनुक्रमांक दिए गए ड्राइंग शीट के कवर पेज पर स्पष्ट अंकों एवं शब्दों में लिखिए तथा केंद्र व्यवस्थापक की हस्ताक्षर युक्त मोहर प्रत्येक प्रपत्र पर लगवाकर कक्ष निरीक्षक से सभी पृष्ठों पर स्पष्ट हस्ताक्षर भी कराइए। दूसरा निर्देश है कि प्रश्न पत्र जो होगा आपका क ख ग तीन खंडों में विभक्त होगा। तीनों खंडों को हल करना आपके लिए अनिवार्य है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आपका प्रारंभ होता है खंड क, ठीक है। खंड क देखिए जितने भी आप प्रश्न कीजिएगा उसके नीचे जो निर्देश इस तरह लिखा होगा उस निर्देश को आप जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इस खंड में आलेखन कला, प्राविधिक कला के प्रत्येक के बीस बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, जिसमें से किसी एक बीस बहुविकल्पी प्रश्न को ही आपको करना रहता है। आपके द्वारा आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला में से जिस भाग का आप चयन किए होंगे उसे ओएमआर सीट पर भी अवश्य अंकित करें। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सभी को बता दें, आलेखन कला या प्राविधिक कला में से जो आप चयन करेंगे उसी भाग का आंसर आप दीजिएगा, ठीक है। यहाँ से देखिए आप सभी को सभी प्रश्नों का आंसर बताते हैं। यहाँ आलेखन कला दिया है जो बीस अंक का रहेगा। निर्देश यहाँ पे पहले है कि निम्नलिखित प्रत्येक बहुविकल्पी के चार विकल्पों में से एक सही उत्तर है, उसी का आपको चयन करना है। आपके सामने प्रश्न है, जितने भी प्रश्न बताएंगे आप सभी उन प्रश्नों को आप ध्यान से पढ़िएगा।
देखिए पहला प्रश्न है कि मुख्य रंग होते हैं, तो मुख्य रंगों की संख्या टोटल कितनी होती है? तो तीन होता है। इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, इसे याद रखिएगा कि मुख्य रंगों की संख्या तीन होता है। अगला देखिए, इनमें से शीतल रंग अर्थात ठंडा रंग कौन सा है? तो आप सभी को बताएं कि शीतल या ठंडा रंग कहेगा तो वो हरा होता है। क्या होता है? हरा होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला देखिए तीसरा नंबर का कि निम्न में से कौन सा रंग गर्म रंग है? ठीक है, गर्म रंग पूछे तो गर्म रंग आप सभी को पता है कि लाल होता है। क्या होता है? गर्म रंग लाल होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए अभी हरा के बारे में आप सभी को बताए हैं कि हरा रंग कैसा रंग आपका होता है, तो हरा रंग जो होता है आपका एक ठंडा रंग के अंतर्गत आता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए चौथा नंबर का। देखिए जितने भी प्रश्न बता रहे हैं फ्रेंड्स, इन प्रश्नों को आप जरूर याद रखिए, आपके बोर्ड के एग्जाम में 6 मार्च को यही सब प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। देखिए चौथा नंबर का है कि ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं? तो जो ओस्टवाल्ड चक्र होता है उसमें टोटल रंगों की जो संख्या होता है टोटल आठ होता है, इसे याद रखिएगा। यहाँ पे इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन आपका क्या हो, हो जाएगा? सही हो जाएगा। इसके साथ आप याद रखिएगा जो इंद्रधनुष होता है, इंद्रधनुष में टोटल कितने रंग होते हैं? तो टोटल सात रंग होते हैं। ओस्टवाल्ड में याद रखिएगा आठ रंग और इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो सात रंग होता है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से द्वितीय रंग कौन सा है? तो द्वितीय रंग कौन सा है? तो इसके पहले आप याद रखिएगा द्वितीय रंगों की जो संख्या होता है टोटल तीन होते हैं। इसमें से द्वितीय रंग कौन सा है? तो आपका क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, नारंगी। नारंगी जो होता है द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है। इसके अलावा जैसे लाल हुआ, पीला हुआ, नीला हुआ, ये आपके प्राथमिक रंग के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, इसे भी आप साथ में इन प्रश्नों को याद रखिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए छठा नंबर का, तटस्थ रंग कौन सा होता है? यहाँ पर तटस्थ रंग आप जरूर याद रखिएगा। तो तटस्थ रंग जो होते हैं काला और सफेद जो होते हैं आपके, ये तटस्थ रंग कहलाते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि तटस्थ रंग कौन सा है, तो सफेद और काला तटस्थ रंग होते हैं। इसके अलावा याद रखिएगा, देखिए यहाँ पे आप सभी को बता देते हैं कि सफेद रंग का विरोधी रंग पूछता है, बार बार प्रश्न पूछा गया है ना। सफेद रंग का विरोधी रंग क्या होता है? तो काला होता है। और आपसे पूछे कि काला का विरोधी रंग क्या होता है, तो सफेद होता है। तो इन दोनों प्रश्नों को भी साथ में आप याद रखिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए सातवां नंबर का, प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन सा होता है? यहाँ पे तो पहले आप यही याद रखिएगा कि प्राथमिक रंग पूछे या मुख्य रंग पूछे, इसकी टोटल संख्या तीन होता है। और कौन कौन से होते हैं? तो आपका होता है लाल, नीला, पीला। देखिए यहाँ पे लाल, नीला, पीला जो है आपका प्राथमिक रंग अर्थात मुख्य रंग कहलाते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है।
अगला प्रश्न आप ध्यान दीजिएगा। देखिए अगला क्या है आपका कि कौन सा, कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है। तो ये भी प्रश्न आपको कई बार बता चुके हैं कि पारदर्शी रंगों की पूछे कि इसमें से पारदर्शी रंग कौन सा है, तो वाटर रंग होता है। क्या होता है? वाटर रंग, या इसे हिंदी में क्या कहते हैं? जल रंग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जल रंग। तो ये ऑप्शन में आपको सेम टू सेम मिलेगा। यहाँ पे देखिए क वाला ऑप्शन ध्यान से देखिए, जल रंग या वाटर कलर कहलाता है। तो पारदर्शी रंग कौन सा है? तो जल रंग, वाटर कलर, ठीक है। अगला प्रश्न नौ नंबर का देखिए कि सफेद का विरोधी रंग कौन सा होता है। तो अभी इस प्रश्न को बताए हैं कि सफेद का विरोधी रंग जो होता है आपका काला होता है। इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए दस नंबर का, देखिए लाल रंग में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनता है, ठीक है। लाल रंग में यदि नीला रंग मिलाएंगे तो कौन सा रंग बनेगा, इसका आंसर आप बताइए। तो देखिए ऑप्शन दिया है बैगनी बनेगा, आसमानी बनेगा, या नारंगी बनेगा, या भूरा बनेगा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो लाल रंग में यदि आप नीला रंग मिलाते हैं तो आपका बैगनी रंग बनता है। कौन सा रंग बनेगा? बैगनी। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए ग्यारह नंबर का कि पीले रंग में यदि लाल रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा पीला रंग है और उसमें क्या मिला रहे हैं? लाल रंग, तो कौन सा रंग आपका बनेगा? तो यदि पीला में लाल मिलाते हैं तो आपका नारंगी रंग बनता है। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए बारह नंबर का कि द्वितीय रंग कितने होते हैं। तो ये प्रश्न तो अभी बताएं कि द्वितीय रंगों की संख्या टोटल कितनी होती है, तीन होता है, ठीक है। द्वितीय रंगों की संख्या कितनी होती है? तीन। तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि द्वितीय रंगों की संख्या तीन होता है। इसके साथ में प्राथमिक रंग की संख्या कितना होता है? तो प्राथमिक रंग की संख्या भी तीन ही होता है, ठीक है। ओस्टवाल्ड जो रंग होते हैं उसमें कितने रंग होते हैं? तो ओस्टवाल्ड में आठ रंग होते हैं। और साथ में आप याद रखिए कि इंद्रधनुष होता है उसमें टोटल कितने रंग होते हैं? इंद्रधनुष में टोटल सात रंग होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए तेरह नंबर का, पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? अब पीले रंग का आपको विरोधी रंग बताना है कि पीले का विरोधी कौन सा रंग होता है। तो यहाँ पे याद रखिएगा पीले का विरोधी होता है आपका नीला। पीले का विरोधी रंग कौन सा होता है? नीला। तो इस प्रश्न का सही जवाब तो क हो जाएगा, लेकिन इसके साथ में आप याद रखिएगा कि सफेद का विरोधी रंग कौन सा होता है? तो सफेद का विरोधी रंग काला होता है, ठीक है। तो जितने प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर याद रखिए। अगला प्रश्न देखिए चौदह नंबर का, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तभी आपको बताएं कि इंद्रधनुष जो होता है इंद्रधनुष में टोटल सात रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ओस्टवाल्ड में कितने रंग होते हैं? तो ओस्टवाल्ड में टोटल आठ रंग होते हैं, ठीक है। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर याद रखिएगा। ये यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया गया जो मॉडल पेपर है उसका यहाँ पे संपूर्ण हल आप सभी को बता रहे हैं, ठीक है।
पंद्रह नंबर का देखिए, कला शब्द किस भाषा का है? तो देखिए कला शब्द जो है एक आपका संस्कृति भाषा का है, तो कला शब्द को याद रखिएगा, कला शब्द किस भाषा का है? तो संस्कृति भाषा का है, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सोलह नंबर का, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? अब देखिए यहाँ पे अधिक काली पूछा है, तो इसको याद करने का बहुत अच्छा ट्रिक भी है। देखिए बी मतलब क्या होता है? ब्लैक, बी मतलब होता है ब्लैक, और ब्लैक मतलब हिंदी क्या होता है? काला होता है। ब्लैक का मतलब क्या होता है? काला, ठीक है। तो बी की संख्या जितनी अधिक होगी उस पेंसिल के द्वारा बनाया गया रेखा सबसे अधिक काली होगी। यहाँ ऑप्शन में देखिए two B, H B, two H, H, यहाँ पे देखिए टू बी दो बी है, तो यहाँ पे संख्या टू बी है, तो यहाँ पे इस, किसके द्वारा काला बनेगा? तो क वाला ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा, तो बी वाला ऑप्शन आपका हंड्रेड परसेंटेज सही होगा। अगला देखिए, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है? अब देखिए जब आपसे हल्का पूछे, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि जब आपसे हल्का पूछे तो देखिए यहाँ पे एच का मतलब होता है हार्ड, हार्ड, एच का मतलब हार्ड, और हार्ड पेंसिल रहेगा तो वहां पर उससे हल्की रेखा बनती है। कैसी रेखा बनती है? हल्की रेखा, ठीक है। तो जो हार्ड पेंसिल रहेगा तो उसके द्वारा क्या बनेगा? हल्की रेखा। और देखिए जितनी एच की संख्या अधिक होगी उसके द्वारा उतनी ही हल्की रेखा बनती है। ऑप्शन में देखिए two H, H B, two B और फोर बी है, तो यहाँ पे हल्की रेखा किससे बनेगा? टू एच से बनेगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि देखिए यहाँ पे बी की संख्या क्या है? अधिक है, चार बी है, तो चार बी से आपका, आपका क्या होगा कि गाढ़ा रंग बनेगा ना, क्या बनेगा? गाढ़ा रंग बनेगा, मतलब गाढ़ी लाइन खींची जाएगी। तो इस प्रश्न का देखिए सत्रह का तो सही जवाब आपका क है, ठीक है। हल्की पूछा है तो हल्का ये हो जाएगा, गहरा पूछता है तो आपका चार बी होता। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का कि फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो देखिए फूल और कली को यदि बनाना है तो आप जो नंबर का ब्रश यूज करेंगे वो होता है आपका टू नंबर का, टू नंबर का टू एन का होता है। यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखेंगे टू एन ही होगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए आप उन्नीस नंबर का कि बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं। आपको बनावट की दृष्टि से बताना है कि आलेखन कितने प्रकार के होते हैं। तो बनावट की दृष्टि से आलेखन जो होते हैं चार प्रकार के होते हैं। तो इसे याद रखिएगा कि बनावट की दृष्टि से आपसे पूछता है तो इसका आंसर क्या होगा? चार प्रकार का। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए बीस नंबर का क्वेश्चन कि छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन प्रयुक्त किया जाता है। तो देखिए जो छत का केंद्र होता है, केंद्र पर छत के केंद्र को अलंकृत करना है तो वहां कौन सा आलेखन प्रयोग करेंगे? तो वहां पर आलेखन प्रयोग करेंगे केंद्रीय आलेखन। याद कैसे रखेंगे? देखिए केंद्र, छत के केंद्र को बनाना है, केंद्र से आप याद रख सकते हैं केंद्रीय आलेखन। तो इस प्रश्न का सही जब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपके बीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। फिर इसके बाद आपका अथवा में दिया है, जहां पे आपके प्राविधिक कला से संबंधित जो प्रश्न पूछा जाता है वो बीसों नंबर के जो क्वेश्चन होते हैं उसको भी साथ में आपको बता देते हैं। अथवा में दिया है तो दोनों प्रश्नों में से जिसका आंसर आपको आ रहा है उसी का सिर्फ केवल एक का ही आंसर देना है, तो जिसका आंसर आए सिर्फ उसी का देना है। और ओ एम आर सीट जो होगा, ओ एम आर सीट पर उसी का चयन भी कीजिएगा, इसलिए कि आपको ओ एम आर सीट पे आलेखन और प्राविधि इस तरह मिलेगा तो आपको जो जैसे आलेखन करना होगा तो आलेखन वाला का टिक कीजिएगा, प्राविधि करना होगा तो प्राविधि वाला को टिक कीजिएगा और उसे ही आप ओ एम आर सीट पर भरिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आपका प्राविधिक कला से संबंधित जो है पहला प्रश्न है, बहुत सिंपल सा प्रश्न आपसे पूछा जाता है। अगला प्रश्न है कि समबाहु त्रिभुज के प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, बताइए। इतना सिंपल सा क्वेश्चन। देखिए समबाहु त्रिभुज जो होता है, समबाहु त्रिभुज की तीनों भुजाएं बराबर होता है और प्रत्येक कोण जो होता है आपका साठ साठ अंश का होता है। तो समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, साठ अंश का। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दूसरा नंबर का कि संपूर्ण कोण कितने होते हैं, आपको संपूर्ण कोण पूछा है, ठीक है। तो संपूर्ण कोण का मतलब होता है कि जैसे आप यहाँ पे है इसके द्वारा एक चक्कर लगाएंगे तो यहाँ पे कितने अंश का कोण बनेगा, तो एक चक्कर जब लगाया जाता है तो 360 अंश का कोण बनता है। तो यहाँ पे संपूर्ण कोण कितने अंश का हो जाएगा, 360 अंश का। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे इस प्रश्न को भी याद रखिएगा कि 180 अंश जो होता है ये ऋजु रेखीय कोण होता है। कैसा कोण होता है, ऋजु रेखीय कोण होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए तीसरा नंबर का, समकोण कितने अंश का होता है, ठीक है। समकोण को बताना है तो आप सभी को पता है समकोण कितने अंश का होता है, नब्बे अंश का होता है। इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए चौथा नंबर का कि वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है। तो देखिए ये होता है वर्ग, वर्ग की चारों भुजाएं आपस में क्या होती है, बराबर होती है, और प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, तो प्रत्येक कोण जो होता है नब्बे अंश का होता है। तो वर्ग का प्रत्येक कोण नब्बे अंश का। इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए पांचवा नंबर का, एक वर्ग के आंतरिक कोणों का योग होता है। देखिए एक वर्ग होता है, ये अभी बताए हैं, वर्ग के प्रत्येक जैसे ये नब्बे नब्बे और नब्बे होता है, तो वर्ग के आंतरिक कोण का योग पूछ रहा है तो नब्बे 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 जोड़ेंगे तो कितना होगा, तीन सौ साठ। अब सीधे सीधे ये याद रखिएगा, वर्ग पूछे, आयत पूछे या कोई भी चतुर्भुज पूछता है आपसे, अब पूछता है कि उसके आंतरिक कोणों का योग कितना होता है, तो तीन सौ साठ अंश का ही होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए छठा नंबर का कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है। तो अभी आपको बताएं कि क्या हो जाएगा इसका सही जवाब, टू बी होगा ना, अधिक काली पूछेगा तो टू बी होगा।
अगला देखिए सातवां नंबर का, वर्ग की चारों भुजाओं की नाप क्या होती है? तो देखिए ये वर्ग है, वर्ग का भी बताएं कि इसकी चारों भुजाएं क्या होती है, आपस में बराबर होती है। तो देखिए चारों भुजाएं बराबर होती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। आठवां नंबर देखिए कि मापनी में पहले बड़े मुख्य भाग पर क्या होता है। जैसे आपका स्केल इस तरह होता है ना, स्केल में देखिए यहाँ से जब स्टार्ट इस तरह होता है तो पहले जीरो लिखा होता है, एक लिखा होता है, दो तीन इस तरह लिखा होता है। तो मापनी जो होता है उसके पहले बड़े मुख्य भाग पर क्या होता है, जीरो होता है। इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए नौ नंबर का, इसमें क्या है कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। तो आप मैथ पढ़ते हैं तो आप सभी को पता है कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो इसे याद भी रखिएगा कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। दसवां नंबर देखिए, वृत्त का आकार होता है। अब बताइए इतना सिंपल सा सवाल किसको नहीं आएगा। वृत्त क्या होता है, एक गोले के आकार का होता है। यहाँ पे इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। वृत्त का आकार गोले के आकार का होता है। ठीक है, ग्यारह नंबर देखिए, किनमें से कौन सा आकार आयतकार है। आयतकार का मतलब क्या होता है कि जिसके आमने सामने की दोनों भुजाएं बराबर होती है। यहाँ पे देखिए क वाला ऑप्शन देखेंगे तो ये वर्ग है, ख वाला ऑप्शन देखेंगे तो वृत्त है, और घ ऑप्शन देखेंगे तो त्रिभुज है, जबकि ग वाला ऑप्शन देखेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, ये एक आयतकार है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा, स वाला। ठीक है, अगला देखिए बारह नंबर का, इनमें से कौन सा आकार त्रिभुज आकार है, त्रिभुज के आकार में कौन है, तो इसका सही जवाब क वाला हो जाएगा, अभी आपको समझाए हैं। अगला प्रश्न देखिए तेरह नंबर का, रेखा किसे कहते हैं। तो रेखा के बारे में आप समझिए। देखिए ये दो बिंदु है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी क्या कहलाती है, रेखा कहलाती है। तो दो बिंदु जैसे यहाँ पे लिए और इसको आपस में मिला देंगे तो यही आपको क्या बनेगा, रेखा कहलाएगा। दो बिंदुओं के बीच की दूरी क्या कहलाती है, रेखा कहलाती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए चौदह नंबर का, निम्न में से कौन से अधिक कोण होते हैं। अभी आपको अधिक कोण के बारे में कई बार बता चुके हैं कि नब्बे अंश से बड़ा क्या होना चाहिए, नब्बे अंश से बड़ा होना चाहिए, लेकिन एक सौ अस्सी अंश से छोटा जो कोण रहेगा, एक सौ अस्सी अंश से जो छोटा जो कोण रहता है वो कौन सा कोण कहलाता है, अधिक कोण कहलाता है। तो इसका देखिए अ वाला ऑप्शन पढ़िए, क वाला कि नब्बे अंश से बड़ा लेकिन एक सौ अस्सी अंश से छोटा जो होता है कोण वही आपका अधिक कोण कहलाता है। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए पंद्रह नंबर का कि समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं। तो अभी आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि समबाहु त्रिभुज का मतलब होता है जिसका प्रत्येक भुजा आपस में बड़ा बराबर हो और प्रत्येक कोण कितने अंश का हो, साठ अंश का हो, तो उसे क्या कहते हैं, समबाहु त्रिभुज कहते हैं। ऑप्शन पढ़िए, इसके तीनों भुजाओं के अंतः कोण बराबर होते हैं। ऑप्शन क वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। इसके अलावा आमने सामने की भुजाएं भी बराबर होती है, तो इसका दो ऑप्शन सही होगा, क और ग।
दो ऑप्शन क भी सही है और ग भी सही है, तो इसका दोनों ऑप्शन सही है। अगला देखिए सोलहवां नंबर का कि 180 अंश 180 अंश के कोण को क्या कहते हैं? तो ये आपको स्टार्टिंग में ही बताए थे कि 180 अंश के कोण को ऋजुरेखीय कोण कहते हैं या इसी को सरल कोण भी कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सत्रह नंबर का कि वर्ग किसे कहते हैं? तो वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती है। ये तो प्रश्न कई बार रिपीट हो गया, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती है। ठीक है, अगला देखिए यहाँ पे 18 नंबर का ध्यान दीजिएगा कि एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। तो आप इसे डायरेक्ट याद रखिएगा कि एक जो डेसीमीटर होता है उसमें आपके 10 सेंटीमीटर होते हैं। कितने होते हैं? 10 सेंटीमीटर होता है। इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए 19 नंबर का कि एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं? तो एक मीटर में जो होता है डेसीमीटर जो होता है 10 डेसीमीटर होता है। तो एक मीटर में आप याद रखिए कितने डेसीमीटर? 10। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए बीसवां नंबर का कि कौन सी पेंसिल से बनी रेखाएं हल्की होती है। अब हल्का आपको बताना है, तभी आपको समझा चुके हैं। यहाँ पे क वाला ऑप्शन, ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि कौन सी पेंसिल से बनी रेखाएं हल्की होती है, तो टू एच के द्वारा बनी रेखाएं हल्की होती है। ठीक है, तो यहाँ पे सही होगा। देखिए यहाँ पे जितने भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आप सभी को बता चुके हैं। अब देखिए खंड ख के प्रश्न स्टार्ट होते हैं और खंड ख के जितने भी प्रश्न है आप सभी देख लीजिए और इसको आप तैयार कर लीजिए। देखिए पहला जो प्रश्न आपका रहेगा तीस अंक का रहेगा, लेकिन इसको हल करने से पहले जो यहाँ पे निर्देश दिया रहेगा ना उसको आप जरूर पढ़िएगा एक बार। देखिए खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्रण अथवा आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक का ही चित्र आपको बनाना है। इस चीज को ध्यान दीजिए, प्राकृतिक दृश्य हो, आलेखन हो, प्राविधिक कला हो, इसमें से एक का ही आपको बोर्ड के एग्जाम में चित्र बनाना है और शेष को आपको छोड़ देना है। जैसे देखिए आपके सामने प्राकृतिक दृश्य पहला चित्र है, इसको आप तैयार कर लीजिएगा। देखिए पहला है, दिए गए ड्राइंग शीट पर 22 गुणे अट्ठारह सेंटीमीटर के आयत में ग्रामीण सूर्योदय का दृश्य चित्र कीजिए। खेत की ओर जाते हुए किसान का चित्र तथा आकाश के आकाश में कुछ पक्षी, गांव की झोपड़ियां तथा कुएं के पास घास चरती चरती एक गाय का चित्र बनाइए। चित्रांकन में वाटर कलर या पेस्टल कलर का प्रयोग कीजिए। चित्रांकन करते समय निम्नलिखित बातों का आपको ध्यान भी देना है। क है सही संरचना यदि परिप्रेक्ष्य करते हैं, सुंदर, कुल मिला के कहने का मतलब इसका सीधा सीधा है कि सही एवं स्वच्छ चित्र बनाइए। ठीक है, संयोजन सही होना चाहिए, सुसंगत रंगों का चयन होना चाहिए, आकर्षण एवं सामान्य प्रभाव भी उसको होना चाहिए। ये आपका 10 5 और 10 5 इस तरह टोटल ये 30 नंबर का होता है। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज आपको बता देते हैं कि जैसे बाईस गुणे अट्ठारह का मतलब क्या होता है कि इस तरह देखिए।
ये होता है, ये 22 सेंटीमीटर लंबा होना चाहिए और 18 सेंटीमीटर चौड़ा होना चाहिए। तो इतना आप स्केल से खींच के इसके अंतर्गत आप इन सभी चीजों को बनाएंगे, ठीक है। देखिए प्राकृतिक दृश्य बनाने आ रहा है तो ठीक है, अथवा में आपको मिलता है, इसमें मिल जाएगा आपको अथवा में भी। अब देखिए आपके सामने अथवा में है वो प्रश्न आ रहा है तो कीजिए, अन्यथा आप उसको छोड़ सकते हैं। इसके सामने है आपको आलेखन, आपको आलेखन वाला प्रश्न आ रहा है तो इस प्रश्न को भी कर सकते हैं, ये भी आपका 30 नंबर का ही रहेगा, ठीक है। अब देखिए आलेखन में किस प्रकार से आपको प्रश्न पूछा जाता है। दिए गए ड्राइंग शीट पर 16 गुणे बारह सेंटीमीटर के आयत में खिड़की के पर्दे के लिए एक इकाई वाला लयबद्ध आलेखन चित्रित कीजिए, जिसमें किसी भारतीय पुष्प, कलियों एवं पत्तियों का सुंदर संयोजन हो। आलेखन में मछली का लयपूर्ण संयोजन हो तथा रंग संयोजन उत्तम हो। आलेखन में कम से कम तीन रंग, रंग तीन संगति वाले जल रंगों का प्रयोग कीजिए। आलेखन में निम्न बिंदु पर विशेष आपको ध्यान भी देना है। यही देखिए इसका मतलब होता है कि स्वच्छ एवं सुंदर आपको बनाना है, 30 नंबर का मिलेगा, ठीक है। तो देखिए जब आप बनाइएगा भारतीय पुष्प तो उसमें आप सभी को पता है कि 16 गुणे बारह का मतलब होता है कि 16 मीटर लंबा और इस तरह क्या होना चाहिए, 16 ये हो जाना चाहिए और 12 ये होना चाहिए। इसमें आप कमल का फूल बनाइए और उसमें एक मछली भी उसके साथ में बना दीजिएगा, ठीक है। और इसको सुंदर रंगों से आप भर दीजिएगा, ठीक है। आप जब सुंदर रंगों से भरेंगे तो टोटल 30 नंबर आपको इस पे मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आपको अथवा फिर दिया है प्राविधिक कला, तो जितने भी छात्र प्रा-, प्राविधिक कला आप करना चाहते हैं तो आप उन दोनों ऊपर वाले प्रश्नों को छोड़ सकते हैं और यहाँ से प्राविधिक कला के जो प्रश्न है उसे आप कर सकते हैं। यह भी आपके 30 नंबर के रहते हैं। इसको हल करने से पहले इसके निर्देश या नोट जो दिया रहेगा उसको आप जरूर ध्यान से पढ़िएगा। पहला देखिए, निम्नलिखित 5 प्रश्नों में से किन्हीं 3 के उत्तर दीजिए, सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। दूसरा है, रचना में निर्दिष्ट रेखाएं रचनात्मक रेखाओं एवं अभिष्ट रेखाओं स्पष्ट होना चाहिए। रचना में रचनात्मक रेखाएं आपको न मिटाना है, ठीक है, इस चीज को ध्यान दीजिएगा। रफ कार्य श्वेत फुल स्केप पेपर पर कीजिए, इसे भी अपने उत्तर पत्र के साथ संलग्न कीजिए। यदि कोई भी रफ कार्य करते हैं आप तो उसको क्या करना है, आपको उसी तरह बांध के एग्जामिनर को दे देना है। यहाँ पे देखिए आपका क है पहला, इसमें 5 प्रश्न होंगे, ठीक है। 5 प्रश्न में से आपको 3 ही प्रश्न करना रहता है। उन पांचों प्रश्नों को आप देख लीजिए, जिसको करना होगा ये प्रश्न को तैयार कर सकता है। दो असमान वृत्तों क ख की अनुस्पर्शी उभयनिष्ठ स्पष्ट रेखा कीजिए, इस प्रश्न को कीजिए। अथवा एक त्रिभुज जिसकी भुजाएं क्रमशः 4 सेंटीमीटर, 3.5 सेंटीमीटर तथा 3 सेंटीमीटर है के अंतर्गत एक वृत्त की रचना कीजिए जो त्रिभुज की तीनों भुजाओं को स्पर्श करे। अगला प्रश्न आपका है कि एक समद्विबाहु त्रिभुज बनाइए जिसका प्रत्येक आधार कोण 50 अंश का हो, इसके अंतर्गत एक अर्धवृत्त की रचना भी आपको साथ में करना रहता है।
देखिए अगले प्रश्न को देख लीजिए। किसी चतुर्भुज क, ख, ग और घ के क्षेत्रफल के बराबर त्रिभुज की रचना करना रहता है, या इसके अलावा अगला प्रश्न है कि एक मापनी खींचिए जिसमें दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर एक मीटर की दूरी प्रदर्शित करती है एवं जिसमें मीटर तथा डेसीमीटर पढ़े जा सके। मापनी का निरूपक भिन्न भी आपको ज्ञात करना है। मापनी पर तीन मीटर छह मीटर डेसीमीटर की दूरी भी आपको प्रदर्शित करना रहता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंड ग। अब देखिए जो खंड ग होता है ना, इसको तो सभी को करना अनिवार्य होता है, ये दस दस नंबर का होता है। इसमें देखिए जो निर्देश दिए रहते हैं आप ध्यान से पढ़िए। इस प्रश्न के दो भाग होते हैं, क होता है ख होता है, और दोनों ही भागों के चित्र बनाना आपके लिए अनिवार्य होता है। क से आपको दस नंबर का मिलेगा और ख वाले प्रश्न को बनाएंगे तो आपको दस नंबर, इस तरह ये टोटल बीस नंबर का प्रश्न रहता है। यहाँ पे देखिए क, ठीक है, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से, यहाँ पे देखिए आपको रंग उंग का प्रयोग नहीं करना है, सिर्फ केवल व केवल पेंसिल का ही प्रयोग करना रहता है। चित्र की माप 15 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। देखिए आप स्केल से खींच लीजिएगा और स्केल से 15 सेंटीमीटर से अधिक बना सकते हैं, लेकिन 15 सेंटीमीटर से आप कम मत बनाइएगा चित्र को, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका पहला है कि इन सभी जितने भी प्रश्न को बता रहे हैं आप इन प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिएगा। जैसे पत्तियों सहित आम बना सकते हैं, या पत्तियों सहित अनार बना सकते हैं, या पत्तियों सहित मूली बना सकते हैं, या लौकी बना सकते हैं। तो इन चार प्रश्नों में से सिर्फ एक का ही चित्र आपको पेंसिल के माध्यम से बनाना रहेगा, ये दस नंबर का रहेगा। यहाँ देखिए चित्र में निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान भी देना है, रेखा स्पष्ट हो, आकृतिक अनुरूपता हो। देखिए इन सब का कहने का मतलब होता है कि जो चित्र बनाए साफ सुथरा एवं स्पष्ट एवं सुंदर बनाना बस रहता है, ठीक है। अगला देखिए ख है, तो आपको क से आपको दस नंबर मिल जाएगा, और यदि ख वाले प्रश्न में से भी एक बनाना रहता है। देखिए कौन सा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्रण पेंसिल के माध्यम से बनाइए। चित्र की माप दस सेंटी, पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं रखना, वही चीज है। देखिए आप इन सब में आपको चार दिया रहता है, चार में से आपको क्या करना है, सिर्फ एक ही बनाना रहेगा। देखिए आपको चाहे सुराही बना दीजिएगा, चाहे खुला छाता बनाइए, चाहे कप और प्लेट बना दीजिए साथ में, या जग बना दीजिए। तो इसमें से आपको क्या करना है, चार में से एक ही करना और इस पर दस नंबर आपको मिलता है। चित्र में निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान भी देना है, आप इन प्रश्न दोनों प्रश्नों में से एक का ही आंसर आपको देना रहेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे इसका मतलब होता है सुंदर स्वच्छ एवं बनाना, इस तरह चित्र बनाना है, इसका बस यही मतलब होता है, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा आपको अथवा में भी मिलता है, ठीक है, स्मृति चित्र बनाइए या स्मृति चित्र आपको नहीं आता है तो आप इसको भी लिख सकते हैं। भारतीय चित्र के बारे में यदि आप पढ़े हैं तो इसका आंसर आप उत्तर पुस्तिका पर दे सकते हैं। जैसे दो का क देखिए, भारतीय चित्रकला के प्रमुख विशेषताओं का वर्णन संक्षेप में आपको करना रहता है, ठीक है।
अब यहाँ पे देखिए जो संक्षेप में करना है तो क्या करना है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे इन प्रश्नों को आप ध्यान दीजिए, दस दस नंबर का ये है और अथवा में दिया है, ठीक है। तीन प्रश्न पूछेगा, इन तीनों प्रश्नों में से एक प्रश्न का आंसर देंगे तो आपको दस नंबर इसमें मिलेगा। जैसे देखिए, भारतीय चित्रकला की प्रमुख विशेषताओं को वर्णन संक्षेप में कीजिए, इसका आंसर आ रहा है तो लिखिए उत्तर पुस्तिका पे दस नंबर मिलेगा। या इसके अलावा अजंता की गुफाओं के विषय संक्षेप में आप उनको लिखिए, दस नंबर का मिलेगा इसमें भी। अथवा में देखिए फिर दिया है कि भारतीय चित्रकला में रंगों का प्रयोग एवं महत्व के बारे में बताइए, इसका यदि उत्तर पुस्तिका पे प्रश्न का आंसर देते हैं तो आपको दस नंबर मिलता है। तो आपको स्मृति चित्र करना रहता है या अथवा भारतीय चित्रकला के बारे में पढ़े हैं तो इसका आंसर आप दे सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके आगे आपको दो का ख है, ठीक है। दूसरा का जो ख है ये भी आपका क्या होता है कि ये भी आपका दस नंबर का ही रहता है। पहले इसमें देखिए आपका प्रश्न दिया है, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, तो आप सभी को पता है इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। इसका आंसर देंगे तो आपको एक नंबर मिलेगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से द्वितीय रंग इसमें से कौन सा है, तो द्वितीय रंग आप सभी को पता है कि नारंगी जो होता है द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है, यह भी आपका एक नंबर का रहेगा। अगला प्रश्न देखिए कि तटस्थ रंग कितने होते हैं, तो तटस्थ रंगों की संख्या आपको बताना है कि तटस्थ रंग कितने होते हैं। तो आप सभी को पता होगा तटस्थ रंगों की संख्या दो, टोटल दो होते हैं। वो कौन से रंग होते हैं, तो काला और सफेद जो होते हैं तटस्थ रंग के अंतर्गत आते हैं। इसे याद भी रख सकते हैं कि काला और सफेद क्या होते हैं, तटस्थ रंग होते हैं। अगला देखिए, अजंता की प्रसिद्ध गुफाएं गुफाएं किस राज्य में हैं, तो अजंता की जो प्रसिद्ध गुफाएं किस राज्य में है, तो आपको बताना है कि कहाँ पे है, तो अजंता की गुफाएं आपके महाराष्ट्र में है। अगला प्रश्न देखिए, पांचवा नंबर का मुगल काल के प्रसिद्ध चित्रकार थे, यानी मुगल काल के प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे, तो ये थे मंसूर। कौन थे? मुगल काल का जो प्रसिद्ध चित्रकार थे वो थे मंसूर, ठीक है। इसके आगे देखिए आपको प्रश्न मिलेगा ग, निम्नलिखित प्रश्नों में से चार विकल्प दिए गए, सही विकल्प का क्रमवार आपको आंसर देना रहता है। आपका है पहला, प्रागैतिहासिक काल की गुफाओं के चित्रों के प्रमुख विषय क्या थे, ये एक नंबर का है, आपके सामने इसका आंसर है। तो देखिए प्रागैतिहासिक काल की गुफाओं के चित्रों का प्रमुख जो विशेषता था वो विशेषताएं थी आखेट के दृश्य थे। क्या थे? आखेट के दृश्य थे। इस प्रश्न का सही जवाब ग वाला स वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, दो शोकाकुल नारी भित्ति चित्र कहाँ अंकित है, ठीक है, ये भी आपका एक नंबर का है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका बाघ, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप, देखिए, भारतवर्ष में प्रागैतिहासिक चित्र जिराफ ग्रुप कहाँ पाया जाता है? आपको बताना है कि जो जिराफ ग्रुप है कहाँ पे पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आपका आदमगढ़ में। कहाँ पे? आदमगढ़ में। तो इस प्रश्न का सही जवाब ब वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, प्राग प्रागैतिहासिक चित्रों में मुख्य रूप से कौन सा रंग प्रयुक्त किया हुआ है? तो जो प्राग ऐतिहासिक काल होता है उसमें सबसे ज्यादा कौन सा रंग प्रयोग किया गया है? तो वो आपका है गेरू रंग। इस प्रश्न का सही जवाब सवाल ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप, जो लास्ट क्वेश्चन है, कांगड़ा शैली के मुख्य उन्नायक कौन थे? तो यानी कांगड़ा जो शैली है उसका प्रमुख उन्नायक जो माने जाते हैं संसार चंद्र को माना जाता है। इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए पूरे आपके यूपी बोर्ड के द्वारा जो मॉडल पेपर जारी किया गया है इसका संपूर्ण हल आप सभी को बताए हैं। आपको चित्रकला के जो प्रश्न हल कीजिएगा उसके जो निर्देश दिए रहेंगे उसको ध्यान से पढ़ते हुए आप दीजिएगा, इसलिए कि सभी प्रश्न आपको करना नहीं रहता है। उसमें जितने भी अथवा वाला सवाल रहते हैं अथवा वाला सवाल में से सिर्फ एक ही प्रश्न आपको करना रहता है, उसमें से और शेष प्रश्नों को छोड़ देना रहता है। इसीलिए जब भी आप चित्रकला के पेपर हल कीजिएगा तो उसके सभी प्रश्नों को देखते हुए आप हल कीजिएगा और उसमें से जितने भी अथवा वाला रहेगा तो उसको तो और ज़्यादा ध्यान से देखिएगा कि कौन सा प्रश्न उसमें से आपको आ रहा है। जिस प्रश्न का आंसर आपको आएगा सिर्फ उसी का आंसर दीजिएगा और शेष प्रश्नों को आप छोड़ दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में आपको आप बताइए कि कितने प्रश्नों का आंसर आपको आ रहा था, ठीक है। और चैनल पर नए तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए।